हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Maya Rahul Vlogs में। और बताइएगा आप लोग कैसे हैं। और आज है रक्षाबंधन, तो आप सभी को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं और सभी भाई बहनों का प्यार यूं ही हमेशा बना रहे। और मैं अभी नहा के आ चुकी हूँ और तैयार हो गई हूँ, बस बाल बनाना बाकी है क्योंकि अभी बाल गीले हैं ना, तो मैंने अभी बाल नहीं बनाए हैं। और मैंने मेहंदी लगाया था जो कि ज़्यादा कुछ कलर नहीं आया है, थोड़ा इस हाथ में लगाई थी और एक हाथ में मैं नहीं लगाई हूँ अभी मेहंदी। और ये जो साड़ी देख रहे हैं आप, तो ये मीशो हॉल में मैंने आप लोगों को दिखाया था ना, ये वही साड़ी है। तो बस इसे मैंने पहन लिया है और अच्छी लग रही है मुझे तो। पहले मुझे नहीं लगा था कि ये अच्छी लगेगी साड़ी, लेकिन ठीक लग रही है। <laughs> और अभी मैं नाश्ता बनाऊंगी, तो चलिए बनाते हैं फटाफट नाश्ता। और मेरा भाई अभी आ ही रहा होगा, रास्ते पे होगा, तो चलिए उसके आने के पहले नाश्ता बना के रेडी रखते हैं। और हम घर में अभी कोई नाश्ता नहीं किए हैं, तो चलो बनाते हैं फिर। तो यहाँ पर मैं नाश्ते के लिए आलू और टमाटर की सब्ज़ी बना चुकी हूँ और इसके बाद फिर बनाऊँगी पूरियाँ अभी, तो क्योंकि पूरी तो गरम-गरम ही अच्छी लगती है, तो इसलिए। और राहुल आसपास ही कुछ बात कर रहे थे, तो उनसे भी मैं बात करते हुए ही बना रही थी। आप लोग सोचेंगे मैं किन से बात कर रही हूँ, इसलिए बता रही हूँ। और अभी ना मेरा भाई आएगा और मेरी ननद भी आएगी, मेरे भांजा आएगा, तो बस उनका इंतज़ार कर रही हूँ, इसलिए भी थोड़ा आराम आराम से काम कर रही हूँ। और मैं, मैं तो रेडी हूँ, राहुल भी रेडी है, दिशु भी हो गई है, लेकिन जतिन अभी नहाया नहीं है, थोड़ी देर बाद नहाएगा क्योंकि वो कुछ काम कर रहा था, इसलिए वो सबसे लेट से नहाएगा। और आज सभी लोग आएंगे मेरी फैमिली के भी, तो उनका भी इंतज़ार कर रही हूँ। जान रही हूँ कि वो लोग ना थोड़ा लेट आएंगे, बारह एक बजे तक आएंगे, फिर भी कहीं ना कहीं इंतज़ार तो होता ही है। तो <laughs> और फिर ये मैं नाश्ता बना लूँगी। और अभी ना बहुत ज़्यादा नहीं बनाऊँगी क्योंकि हो सकता है मेरा भाई थोड़ा लेट आए, क्योंकि उसे कुछ काम था। वैसे तो वो बहुत पहले आ जाता, लेकिन ना उसे कुछ काम आ गया था तो वो थोड़ा लेट आएगा। तो अभी मेरी ननद आएगी तो फिर आएंगी तो फिर हम नाश्ता करेंगे साथ में, तो इसलिए भी मैं थोड़ा आराम से कर रही हूँ, जैसे कि मैं पहले बताई। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड, ये पूरी बन चुकी है, तो मेरा भाई आएगा तो मैं गरम-गरम उसके लिए और बनाऊँगी। तो ये अभी हम कर लेंगे नाश्ता, लेकिन थोड़ी देर बाद करेंगे क्योंकि अभी जतिन नहाया नहीं है। और यहाँ पर गणपति बप्पा को राखी बन चुकी है और मैं यहाँ पर देखिए रेडी हो चुकी हूँ, तैयार हो चुकी हूँ। और मैं कुछ बोलना चाहती हूँ ना, लेकिन टीवी चल रही है तो इसे मैं म्यूट कर दी थी और वही बता रही थी कि मैं तैयार हो चुकी हूँ, सबका इंतज़ार कर रही हूँ। और फिर थोड़ी देर में आ ही जाती हैं वैसे मेरी ननद। और जतिन इसलिए भी लेट हो गया क्योंकि वो ना ये सब डब्ल्यू डब्ल्यू ई और ये सब देखता रहता है, तो उसमें भी थोड़ा टाइम उसका चला जाता है, लेकिन अभी जाएगा नहाने के लिए। चलिए तब तक मैं अपनी राखी दिखा देती हूँ क्योंकि मैंने राखी दिखाया नहीं है आप लोगों को। तो ये देखिए, ये है मेरी सिंपल सी राखियाँ।
इसमें दिसू की भी राखी है, मेरी भी राखी है। और ये एक राखी जो बीच में देख रहे हैं ना, वो मेरी भाभी की राखी है। तो क्या कहते हैं पता नहीं, यहाँ पर मेरा भाई आ गया था, उनकी बेटी है ये क्यूट सी। और फिर ये मेरी फैमिली आ गई है, कुछ आधे लोग आए हैं, अभी आधे लोग नहीं आए हैं। तो मेरी देवरानी है, मेरी ये ननंद है बड़ी वाली, उनके बच्चे, और मेरी जेठ है ना, मेरे जेठ है ना, उनकी बेटी है ये, उनके बेटे हैं ये दोनों जो राखी बांध रहे हैं। और ये है मेरा भांजा, उसके बाद जतिन है, उसके बाद मेरे छोटे देवर का ये बेटा है। तो इसी तरह, और जो सबसे छोटे देखेंगे ना, वो हमारे बाद वाले जो हमारे देवर हैं उन उनके बच्चे हैं। तो बस बारी बारी से ये लोग राखी बांध रहे हैं और बहुत खुश रहते हैं लोग, हर त्यौहार को बहुत अच्छे से मनाते हैं। तो बहुत अच्छा लगता है ये सब देख के ना। और मैं अपने भाई के साथ राखी बांधते हुए नहीं दिखा पाई, क्योंकि ना मेरी बहन के साथ हम साथ में ही बांधते हैं इकट्ठे अपने भाई को राखी, तो इसलिए। और ये दिसू यहाँ पर राखी बांध रही सभी को, तो एज वाइज बांधते हैं ये लोग। और हाँ, मैं बोल रही थी कि मैं नहीं दिखा पाई क्योंकि हम साथ में बांधते हैं, वो किसी कारणवश नहीं आ पाई, तो हमको उनके यहाँ जाना पड़ा। तो वो थोड़ा ना मेरा वीडियो जो सही नहीं बन पाया, इसलिए मैं आप लोगों को नहीं दिखाई। तो पिछले राखी व्लॉग में तो वो है ही वैसे। और दिसू यहाँ पर राखी बांध रही है, तो ये लोग बहुत खुश रहते हैं, ये देख के ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। <laughs> और सभी आते हैं ना तभी कोई भी त्यौहार ना बहुत अच्छा लगता है, वरना फीका फीका सा लगता है, कमी महसूस होती रहती है ना लोगों की। क्योंकि हमारी आदत है सबके साथ, मतलब हमारा तो एक बहुत बड़ा परिवार है। अभी आप देखेंगे ना इस व्लॉग में, उसमें तो आधे हैं, बहुत हैं अभी और भी। <laughs> तो कई बार क्या होता है कि नहीं आ पाते हैं क्योंकि समय ही ऐसा है। और ये देख रहे हैं ना, ये मेरे छोटे देवर नहीं, मतलब हमारे बाद वाले देवर हैं ना, उनकी बेटी है, उनका ये वाला छोटा वाला ब्लैक शर्ट पहना वो उनका बेटा है पीहू, बहुत ही प्यारी है ये। <laughs> दोनों बहुत, सभी लोग बहुत प्यारे हैं हमारे बच्चे। और ये है सबसे छोटे वाले देवर की बेटी आसी, सबसे छोटी हमारे घर की मेंबर है ये। <laughs> तो बस पहले ना दिसू आसी को लेके, पीहू को लेके ऐसे ही राखी बंधवाती थी, अब उसके बाद अब पीहू बंधवाती है अब आसी को। <laughs> तो बस वही उसको सिखा रही है, ऐसे बांधते हैं साथ साथ तो करने बोल रही है उसको। और हाँ, मैं बोल रही थी कि जब सब एक साथ मिलते हैं ना परिवार के लोग, तो बहुत अच्छा लगता है। मतलब कोई भी त्यौहार ना मतलब दुगनी खुशी देता है, तो हमेशा मुझे ऐसा ही लगता है। और साथ मतलब आदत है साथ में त्यौहार मनाने की, लेकिन अभी लॉकडाउन की वजह से ना ये सब नहीं हो पाया था, तो बहुत बुरा सा लगता है, लग रहा था। लेकिन चलो अब धीरे धीरे सब ठीक होगा ऐसा लगता है। और इसके बाद ये छोटे अब बच्चों की राखी बन चुकी है, इसके बाद अब बड़े बांधेंगे, तो मेरी ननद बांधेगी अभी अपने भाइयों को राखी। और <laughs> हाँ, लेकिन हमारी एक और ननद है छोटी वाली, जिसको हम बहुत मिस कर रहे हैं, तो लता दी बहुत मिस कर रही हूँ मैं आपको। और ये देखिए इनकी राखियाँ भी बन चुकी हैं यहाँ पर, और ये राखी वाला कार्यक्रम हो गया। और यहाँ पे कुछ हंसा रहे थे तो वही मैं मैं भी हंस रही थी यहाँ पर।
और उसके बाद ये सीधा शाम का मैंने लिया है, बच्चों को खाना दे दिए थे क्योंकि सभी को अभी जाना है क्योंकि कल ड्यूटी है, है ना, इसलिए। और यहाँ पर देखिए ये मेरी देवरानी है बीच वाली, मुझसे छोटी, और ये ग्रीन साड़ी में देख रहे हैं ना, तो ये मेरे चाचा ससुर के यहाँ की मेरी देवरानी है, ये भी छोटी है। तो अच्छा लगता है सभी लोग मिलते हैं। ये ना आप मेरे जेठ की पच्चीसवीं वर्षगांठ वाली वीडियो में देखे ही होंगे। और इसके बाद सभी बैठ के थोड़ा बातचीत कर रहे हैं, इसके बाद तो सभी जाएंगे ही अभी।
जा रही है मेरी बेटी अभी घर। बाय।
जा रहा हूँ, बाय।
बाय।
तो यहाँ पर सभी जा रहे हैं अपने अपने घर। और तो मेरे जो बच्चे हैं ना, जेठ के बच्चे, तो वो ना सत्तर पचहत्तर किलोमीटर दूर जाएंगे, फिर मेरी ये वाली देवरानी जाएगी फोर्टी किलोमीटर दूर, तो ऐसे हैं सब अभी जाएंगे। और इसी तरह से रहा फ्रेंड हम लोगों का रक्षाबंधन। तो आप लोग बताइएगा आपका रक्षाबंधन कैसा रहता है। हमारा इसी तरह से सिंपल रहता है और बस अभी सब जा रहे हैं। तो ये जाने वाली घड़ी ना थोड़ी सी <laughs> मतलब अच्छा नहीं लगता है, है ना। जब आते हैं तो खुशी अलग होती है और जाते हैं तो थोड़ा आप लोग समझ सकते हैं वैसे ही, तो बस वैसे ही है। और फिर बच्चों की प्लानिंग अपनी अलग चलती रहती है। तो अब जब निकल रहे हैं ना तो उनकी प्लानिंग कुछ चल रही थी, अगली बार कहाँ जाना है। ये मेरी देवरानी है, बाय कर रही है आप लोगों को। और कपड़े यहाँ सूख रहे हैं, इग्नोर करिएगा उसे। और हाँ, मैं बोल रही थी ना बच्चों की प्लानिंग चल रही है कुछ, तो ये इनकी बातें कुछ अलग ही रहती हैं, जाने से पहले कुछ ना कुछ प्लानिंग चलती रहती है इन लोगों की। तो चलिए फ्रेंड्स, सभी अब जा रहे हैं, तो चलिए छोड़ के आते हैं सभी को। ये है पीहू। <laughs> तो चलिए सभी अब निकल रहे हैं जाने के लिए। सो फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम बाद मैं आप लोगों से मिल रही हूँ, बात कर रही हूँ। और मुझे नहीं मालूम कि मैंने व्लॉग कैसे बनाया है, कैसा नहीं बनाया, मुझे कुछ भी अभी नहीं मालूम है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि काम भी रहता है और सभी के साथ टाइम भी बिताना पड़ता है, तो मतलब व्लॉग बनाना उतना आसान नहीं हो पाता ना, जब सारे लोग रहते हैं तो आसान है ही नहीं। तो मैं कोशिश की हूँ कि मैं थोड़ा आप लोगों को अपनी फैमिली का दिखा पाऊँ और उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। और अभी आप लोग मुझे देख पा रहे होंगे कि मैं ना थक सी गई हूँ और हो जाता है ऐसा, लेकिन जब सब लोग आते हैं ना बहुत अच्छा लगता है। और जब आपकी फैमिली आपके पास हो, भले ही दूर हो, लेकिन जब एक साथ मिलते हैं तो बहुत खुशी होती है। और हमारे यहाँ के बच्चे ना बहुत खुश होते हैं एक दूसरे से मिलके, तो ये देख के बहुत अच्छा लगता है मुझे। सभी लोग आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है, लेकिन जब जाते हैं तो बहुत खाली खाली सा लगता है। तो अभी सारे लोग जा चुके हैं, आ, मेरी ननंद हैं अभी, लेकिन बाकी जितने थे सारे चले गए हैं अभी, क्योंकि कल ड्यूटी है है ना, मंडे है इसलिए। और सबके जाने के बाद फिर किचन का काम जो था वो तो आप लोग समझ ही सकते हैं कि बहुत काम होता है। तो वो सब करने के बाद अभी मैं आप लोगों के साथ आके बात कर रही हूँ। तो अभी टाइम मिला। चलिए फ्रेंड, इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ और मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, खुश रहिए और ढेर सारा प्यार बांटिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।